क्या होम लोन एक ही बार में फिक्स्ट और फ्लोटिंग हो सकता है दरसल SBI ने यही स्पाश्टी करण रिजर्व बैंक से मांगा है दरसल SBI एक ऐसा प्रोड़क्ट लाना चाहता है जिससे वो ग्राहक जो फिक्स्ट रेट पर होम लोन लेना चाहते हैं उन्हें भी ओफर किया जा सके और बाद में जाकर यही होम लोन फ्लोटिंग में तबदील हो जाए यह इस तरह का अनोका एकलौता होम लोन प्रोड़क्ट होगा जबसे Reserve Bank of India ने बैंकों को सभी रीटेल लोन को फ्लोटिंग में बदलने का निर्देश दिया है और दरों को external benchmark पर ही तै करने का फर्मान सुनाया है बैंकों के बीच इसे लेकर बहस छड़ गई है कुछ बैंक्स इस पर और ज़्यादा सफाई चाहते हैं देश के सबसे बड़े बैंक स्टीट बैंक आफ इंडिया ने भी Reserve Bank से सफाई मांगने का मन बनाया है दरसल स्टीट बैंक आफ इंडिया एक ऐसा long term home loan product लाना चाहता है जो शुरुवात में fixed interest rate वाला हूँ और बाद में floating interest rates में तबदील हो जाए SBI इसके लिए RBI से सफाई मांगेगा SBI के चेर्मेन रजनीश कुमार का कहना है कि बैंक fixed rate वाले loan product को floating rates पर कैसे shift कर सकते हैं क्योंकि कुछ घर खरिदार अपने loan rates fixed रखना भी चाहते हैं ऐसे खरिदारों के लिए bank fixed floating product ली प्रेशकश कर सकता है जहां ब्याजदर शुरुवाती 5 या 10 सालों के लिए fixed रहे और उसके बाद floating हो जाए SBI में floating rate home loan MCLR से linked है bank ने हाल ही में repo rates से linked home loan product भी launch किया है SBI में कोई भी fixed rate home loan product नहीं है अभी MCLR के तहट floating rates loan ब्याजदर के उतार चढ़ाओ के हिसाब से reset होते हैं लेकिन fixed rate loan 9 से 12 महीने में reset होते हैं loan के repo rate में linked होने पर उनकी ब्याजदरे repo rate में RBI की ओर से की गई कटोती बढ़ोतरी के आधार पर तेजी से बदलेंगी चीजें गिर्वी रख loan लेने वाले कई कर्जदार आमतोर पर fixed rate चुनते हैं SBI का कहना है कि retail loan पर floating में shift करना और benchmark और external benchmark पर loan देना ये कोई समस्या नहीं है क्योंकि SBI नहीं सबसे पहले repo rate link loan देना शुरू किया था इंतजार है fixed loan पर RBI के जवाब का Bureau Report, Z Business अभी ओला, Uber के जरिये लोग car pooling करके office यहां पर घर जाते हैं अपने लेकिन बहुत जल्द निजी कार मालिक भी अपनी कारों का इस्तेमाल pooling के लिए कर सकते हैं दरसल सडक और परिवहन मंत्राले ने इसके लिए guidelines तयार की हैं और इन guidelines में shared mobility को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठाए गए हैं और सरकार को लगता है कि इससे कई फायदे होंगे समीर दिक्षेत हमारे सहोगी इस पूरी खबर पर और जानकारी के लिए live जुड़ चुके हैं समीर मतलब अपनी गाड़ी को आप shared भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए guidelines किस तरीके के इस्तम आगे जारी किये गए हैं और क्या फायदा हो सकता है बिल्कुल सरकार shared mobility को बढ़ावा देना चाहती है shared mobility के जरी सरकार एक तीर से कई निशाने साथना चाहती है सबसे पहला यह कि जो सडकों पर बेताहशा गाड़ियां हैं उनकी संख्या को कम करना चाहती है production के स्तर में कमी लाना चाहती है और साथ ही बहतर public transportation system डेवलप करना चाहती है उस दिशा में सरकार ने कदम यह बढ़ाते हुए कि अब ओला उबर की तरह private जिनकी गाड़ियां है नीजी, कार, चालक भी अब वो कार पूलिंग कर सकते है यानि कि वो भी ओला उबर की ही तरह एक mobile app के जरीए कार पूलिंग कर सकते है मसलन अगर कोई दिल्ली का मयूर विहार इलाके से विजय चौक तक जाना चाहता है पारलेमेंट तक जाना चाहता है अगर वो इतना दूरी तय करता है 10 किलोमेटर की तो mobile app on करेगा उसमें ये देखेगा कितने लोग उस रास्ते में उनके साथ जाना चाहते हैं फिर वो लोग उनको अपने साथ में शामिल कर सकता है एक app के जरीए कारमालिक को ride की जानकारी देनी होगी और उस app के जरीए locate किया जा सकेगा कि हाँ उस particular destination पर जहाँ पर आप खुद हैं वहाँ पर और कितने लोग जा रहे हैं जिसके जरीए shared mobility के जरीए इसे मुम्किन किया जा सकता है